जय माता दी। आप सबका स्वागत है हमारे YouTube चैनल Tejas madaan पर। हम सब जगराते में जाते हैं, वहाँ हमें हलवा और छोले का प्रसाद मिलता है, जो कि हमें बहुत ही टेस्टी लगता है। हम सोचते हैं ये चने पता नहीं कैसे बनाए होंगे, जब हम घर पे बनाते हैं तो वैसा टेस्ट नहीं आता। लेकिन आज मैं जो आपको चने बनाना बता रही हूँ, अगर आप इस तरीके से चने बनाएंगे तो बिल्कुल वैसा ही टेस्ट आएगा, बहुत ही बहुत ही टेस्टी चने बनेंगे। तो जय माता की कहते हुए करते हैं शुरुआत। माता का प्रसाद बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे उबले हुए चने, नमक, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, कसूरी मेथी, धनिया पाउडर, अमचूर पाउडर और गरम मसाला। हमें यहाँ गरम मसाला घर पर पिसा हुआ लेना है, रेडीमेड बिल्कुल भी नहीं लेना, क्योंकि उसमें गार्लिक पाउडर, हींग होती है और इसे प्रसाद में इस्तेमाल नहीं करते। मैंने यहाँ पाव चने लिए थे, उसे रात को भिगो दिया था, सुबह उसे उबाल लिया था। हमें और चाहिए होगा थोड़ा सा बेसन। ये मैंने सरसों का तेल लिया है और चने हमारे टेस्टी बने इसलिए हमने लोहे की कढ़ाई ली है। लोहे की कढ़ाई में चने बहुत ही करारे और टेस्टी बनते हैं। सबसे पहले ऑयल लें, उसे अच्छी तरह से स्मोकिंग स्टेज तक गरम करना है, यानी कि जब तक उसमें से स्मोक निकलने लग जाए। अब इसमें आप दो चम्मच बेसन के डालेंगे। बेसन को आपको भूनना है, लेकिन भूरा नहीं करना, इसे सिर्फ गोल्डन होने तक भूनना है। अब बेसन भुन चुका है। अब हम इसमें जीरा, कसूरी मेथी, लाल मिर्च, हल्दी, नमक, अमचूर पाउडर, गरम मसाला, ये सब मसाले डाल देंगे और इसे एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे। एक दो मिनट के लिए हमें इसे भूनना है। उसके बाद इसमें उबले हुए चने हमने डाल देने हैं। अच्छी तरह से इसे मिला लेना है और दो तीन मिनट के लिए इसे पकाना है, जिससे कि मसालों का जो भी फ्लेवर है वो चने एब्जॉर्ब कर लें।
Halwai style चने बनकर तैयार हैं। यकीन मानिए, आप इस तरीके से जब भी चने बनाएँगे, चने बहुत ही टेस्टी बनेंगे। आप इस तरीके से ज़रूर चने बनाइएगा। अगर रेसिपी आपको पसंद आई है तो please like, share, comment and subscribe my YouTube channel. Thank you. जय माता दी।